भारतीय जनता पार्टी सदस्यता अभियान को लेकर आज एक बैठक कर रही है। UTTAR Pradesh सरकार में मंत्री हैं Kapil Dev Agrawal. सर, सदस्यता अभियान को लेकर लगातार लोगों को जोड़ने की अपील करी जा रही है और आज बैठक भी है इसको लेकर, तो कितनी संख्या हो रही है सर लोगों की?
लोगों की संख्या का यहाँ की बैठक का विषय नहीं है। आज माननीय प्रदेश अध्यक्ष जी, आदरणीय मुख्यमंत्री जी, हमारे प्रदेश के प्रभारी आदरणीय के लक्ष्मण जी, ऐसे अन्य नेतागण पार्टी के वरिष्ठ नेताओं के साथ आज मीटिंग करेंगे। उसमें विधायक बुलाए हैं, जिला अध्यक्ष बुलाए हैं, अन्य पार्टी के पदाधिकारी बुलाए हैं, प्रभारी बुलाए हैं और सब मिलकर के एक ही विषय है कि भारतीय जनता पार्टी के साथ अधिक से लो-, लोग कैसे जुड़ें। पहले भारतीय जनता पार्टी देश और दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है, उसी का परिणाम है कि श्री नरेंद्र मोदी जी तीसरी बार प्रधानमंत्री हैं, Yogi Adityanath जी दूसरी बार मुख्यमंत्री हैं और लगातार भारतीय जनता पार्टी मजबूत हो, प्रत्येक वर्ग तक हम जाएं, समाज का प्रत्येक वर्ग। अगर व्यवसायी वर्ग की बात करें तो डॉक्टर्स हैं, एडवोकेट हैं, व्यवसायी हैं, उद्यमी हैं, सीए हैं, प्रोफेशनल लोग हैं, नीचे तक रिक्शा चलाने वाले लोग हैं, छोटा व्यापारी है, छोटा उद्यमी है, ऐसे सब लोगों तक वर्ग में तो समाज के प्रत्येक वर्ग में, अनुसूचित वर्ग हो, पिछड़ा वर्ग हो, वैश्य वर्ग हो, उद्यमी हो, ऐसे सब लोगों के बीच में जा करके महिलाएं, किसान, तो सब मिलकर के भारतीय जनता पार्टी को मजबूत करें, क्योंकि सब जानते हैं, पूरी दुनिया इस बात को जानती है कि श्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भारत लगातार प्रगति के मार्ग पर अग्रसर है। दुनिया की तीसरी अर्थव्यवस्था बनाने के लिए आदरणीय मोदी जी, उनके नेतृत्व की सरकार, हम सब लोग संकल्पित हैं। दुनिया में भारत की जय जयकार हो रही है। दुनिया के सब शक्तिशाली देशों से आज भारत के बहुत सामयिक और बढ़िया संबंध हैं। तो ऐसे विषयों को लेकर के भारत और प्रगति करे, विश्वगुरु बने, इस संकल्प के साथ भारतीय जनता पार्टी आगे बढ़ रही है।
लगातार सर योगी सरकार कहती है कि अधिकारियों से जो तमाम मंत्री हैं वो काम करवाएं, जनता के बीच में पहुंचे। आप ही के एक फायर ब्रांड नेता हैं Sangeet Son, वो अधिकारियों को कहते हुए नजर आ रहे हैं कि काम नहीं करोगे तो पब्लिक के जूतों से पिटवाऊंगा। इस पर किस तरीके से आप प्रतिक्रिया देना चाहेंगे?
अब चीज़ें हैं, थोड़ा संयम होकर बोलना चाहिए। ये व्यवस्था मुख्यमंत्री जी के यहाँ तो नहीं है और मुख्यमंत्री जैसा निर्देश हमको देते हैं हम वैसे ही काम करते हैं।
एक सवाल सर और है, उन्होंने ये भी कहा कि डेढ़ दो जिला वाले, यानी उन्होंने इनडायरेक्ट वे में RLD पर भी हमला बोला कि अब वो हमको जो है वो नेतागिरी सिखाएंगे। आपको RLD की ज़रूरत है कि नहीं? अभी तो चुनाव सर दस सीटों पर बाकी है, अगर हम मीरापुर सीट की बात करें तो आप किस तरीके से देखते हैं?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी का गठबंधन राष्ट्रीय लोकदल के साथ है। हमने लोकसभा चुनाव लड़ा है, अभी वर्तमान में विधानसभा की दस सीटें हैं। मीरापुर हमारे जनपद के अंदर भी जो मुजफ्फर जनपद है वहाँ भी एक गठबंधन सीट लड़ रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी का लोकदल का एक मजबूत गठबंधन लगातार काम चल रहा है।
RLD के खिलाफ आपको लगता है इस तरीके से बयानबाजी उनको नहीं करनी चाहिए?
ये विषय नहीं है, ये विषय पर पार्टी का है, नेतृत्व का है। पर मेरा कहना यह है कि राष्ट्रीय लोकदल के साथ हमारा मजबूत गठबंधन लगातार काम कर रहा है।
एक सवाल सर और है, हिजबुल्लाह का जो चीफ है सर नसरुल्लाह, उसको सर मारा गया और उसकी हत्या के विरोध में सर लखनऊ में तमाम जगहों पर सर धरना प्रदर्शन हो रहा है, जबकि भारत में सर उसको आतंकवादी का करार दिया गया है।
ये सब चीज़ें समाज को तोड़ने वाली हैं। इनके चेहरे जनता के सामने बेनकाब हो रहे हैं। कौन आतंकवादियों के साथ है, कौन आतंकवादियों को संरक्षण देने वालों के साथ है, ये सब चीज़ें सरकार के रडार पर हैं और जैसी जैसी आवश्यकता होगी वैसी कार्रवाई होगी।
बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। UTTAR PRADEsh सरकार में मंत्री Kapil Dev Agrawal हमारे साथ मौजूद थे। लखनऊ से वीडियो जर्नलिस्ट मेहंदी के साथ संदीप खेर, BHARat SAMACHar.